चलिए आगे बढ़ते हैं अपने उन्वान की तरफ। सेकेंड पॉइंट हम देखते हैं आपके सामने, औरतों का कोई हक नहीं। सेकंड जो डाउट होता है लोगों को वो ये कि औरतों की गलत फहमी होती है, औरतों का कोई हक नहीं दीन और शरीयत में, कोई उनके राइट्स नहीं। जो कुछ राइट्स है वो किसके, सिर्फ और सिर्फ मेल फैमिली मेम्बर्स के हैं, मर्दों के, याद रखिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं याद रखिए। मैंने शुरू में आपसे सवाल किया, घरों के अंदर जाइए, शादी के बाद शायद ये चीज़ कम देखने को मिलेंगी, शादी के एक दस एक साल हो जाए, दो तीन बच्चे हो जाए, और फिर देखिए आप कि घर में कोई किराएदार भी आए तो शौहर किराएदार को घर बता देता, फिर बोलता बेगम से पूछ के आके बोलता हूँ हाँ या ना, समझे ना। आप थोड़े बड़े हो गए तो आपको बोलते हैं कि अम्मी से पूछ के आ जाओ, अम्मी क्या बोल रहे हैं, क्योंकि उनसे पूछे अगर मैं काम नहीं करता या नहीं कर सकता, वजह जो भी होंगी बहरहाल, ठीक है, तो वो भी कोट कर देंगे आप। तो ये है, तो एक गलत फहमी होती है कि औरतों का कोई islam में हक नहीं, शरीयत में हक नहीं, ठीक है। तो आइए चलिए उस पॉइंट को हम देखते हैं। अल्लाह ताला कुरान में क्या फरमाता है, देखिए अल्लाह फरमाता है सूरह बकरा सूरह नंबर टू आयत नंबर जो है टू ट्वेंटी एट, उसका एक हिस्सा अल्लाह फरमाता और कहता है वलहुन्न मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्न बिल मारूफ। अल्लाह फरमाता और कहता है कि औरतों का हक मर्दों पर वैसा ही है जैसे दस्तूर के मुताबिक मर्दों का औरतों पर है। क्या फरमाया अल्लाह ने, औरतों का हक मर्दों पर वैसा ही है दस्तूर के मुताबिक जैसा मर्दों का औरतों पर है। मतलब दोनों का एक दूसरे पे क्या है, बराबर हक है, राइट्स है दोनों के एक दूसरे पर। फील्ड्स अलग अलग हो सकते हैं, प्रेफरेंस अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन राइट्स दोनों के हैं। जिसको एक आम एग्जाम्पल दे तो दो बच्चे हैं, दोनों एग्जाम दे रहे हैं और दोनों एग्जाम के अंदर पास हो रहे हैं, दोनों का परसेंटेज सेम आ रहा है, दोनों का रैंक सेम है, बट परसेंटेज सेम का मीनिंग क्या ये है कि हर पेपर में सेम मार्क्स होंगे? नहीं, किसी में किसी के ज़्यादा, किसी में किसी के ज़्यादा, लेकिन aggregate total same, percentage same. तो अल्लाह के नज़दीक सब मर्द और औरतें याद रखिए बराबर है। तमीज़ अगर है तो उनके तक़वे के एतबार से, जो किसका कितना और क्या मैं और आप जान नहीं सकते, लिहाजा तो शरीयत में सब क्या है, दोनों भी बराबर है। तो कुरान ने क्या कि औरतों का हक मर्दों पर वैसा ही है जैसे दस्तूर के मुताबिक मर्दों का हक औरतों पर है। ये बात कुरान ने वाज़ेह कर दिया था। तफसीर इब्ने कसीर में अल्लामा इब्ने कसीर की तफसीर करते हुए लिखते हैं कि इस आयत से मुराद ये है कि जैसे औरतों पर मर्दों का हक है वैसे ही मर्दों का औरतों पर हक है, और हर एक का एक दूसरे के पास और लिहाज और उम्दगी से इस हक को अदा करना चाहिए। हर एक को एक दूसरे का पास और लिहाज रखना चाहिए और उम्दगी से बेस्ट पॉसिबल वे में अहसन तरीके से हुकूक एक दूसरे को देना चाहिए, याद रखिए, ठीक है। तो यहाँ ये बात वाज़ेह हो गया, याद रखिए। अब शौहर और बीवी के हक के ताल्लुक से कुछ बातें देख लेते हैं, क्योंकि अक्सर डिस्प्यूट यहीं आता है। मर्द और औरतों का जनरल कोलिजन जो है ना वो शादी में ही हो रहा है। माँ और बेटे में कोई कोलिजन हो रहा है? नहीं हो रहा है। माँ बेटा कितना भी खराब रहे वो ये तो नहीं बोल सकता माँ से मेरा मुकाम ज़्यादा है, आप समझ ना, वहाँ आपको टकराव नहीं मिलेगा, ठीक। लेकिन यहाँ होता है टकराव, शादी के बाद हो रहा है, शादी से पहले हो रहा है, ये उमूमन हो रहा है। तो वो टकराव के ताल्लुक से हम देखते हैं कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मर्दों को क्या हुक्म देता है। सूरह निसा सूरह नंबर फोर आयत नंबर नाइनटीन में अल्लाह ने फरमाया कहा वआशिरुहुन्न बिल मारूफ, कि औरतों के साथ अपनी बीवियों के साथ क्या करो, मारूफ ढंग से अच्छा सलूक करो, याद रखिए, और अपनी बीवियों के साथ भले तरीके से ज़िंदगी गुजारो।
समझ रहे हैं बात को? तो यहाँ ये बात भी ख़त्म कर दी कि आदमी को ये नहीं कहा कि बीवी तुम्हारी पैर की जूती है। कभी आपने सुना था ये बात? हम छोटे थे तो सुना था हमने, अभी लोग डरते फेमिनिस्ट मूवमेंट बहुत आगे ना गला पकड़ लेंगे बोलकर, लेकिन हम छोटे थे तो हमने सुना ये कि औरत पैर की जूती है। माँ को बोलो ये बात, माँ भी क्या है, बेटी को बोलो बेटे तुम मेरे पैर की जूती है, तो फिर बताती बेटी आपकी। आप समझ रहे ना, बीवी को तो बोल दे रहे थे, लेकिन उस टाइम में माँ को नहीं बोल सकती बात। तो पता चला हर जगह एक चीज़ एक जैसी भी नहीं और लागू भी नहीं होती, याद रखी, ठीक है। तो बहरहाल ये कॉमनली बोला जाता था बीवी के लिए, लेकिन ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है, बिल्कुल भी गलत है और एकदम फालतू है, बल्कि फालतू की कैटेगरी से थोड़ा नीचे आके फालतू है एकदम, और भी थोड़ा सा <laughs> लीस्ट, लीस्ट बेकार बात है, समझ रहे आप। तो उसकी कोई हकीकत नहीं याद रखी। तो यहाँ क्या कहा कुरान ने कि उनके साथ भलाई का सलूक करो, मारूफ का सलूक करो, अच्छाई का सलूक करो। और सुनो अबू दाऊद में वो कैसे करना तरीका ही बता दिया। सुनिए क्या बताया आपको। और हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते और कहते हैं, जब आपसे सवाल किया कि अल्लाह के रसूल हमारे ऊपर बीवियों का क्या हक है, क्या राइट्स है हमारा, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये कि जो तुम खाओ इसे भी खिलाओ, जो तुम खाओ इसे भी खिलाओ। क्योंकि उस ज़माने में होता यह था कि मर्द जो खाते थे औरतों को नहीं खिलाते थे। और गाँवों में ये फ़र्क आज भी आप देख सकते हैं, पोती को अलग खिलाती दादी और पोते को अलग खिलाती। बादाम पोते के लिए और पोती के लिए क्या लाते हैं मालूम हमको, आपका मूंगफली, दोनों एक जैसे ताकत में, हाँ मूंगफली बहुत शार्प हो जाता माइंड से ये सब होता, तो ये सस्ता है थोड़ा महंगा है, लेकिन करते हैं ये तमीज़ लोग। गांव वगैरह में जो पढ़े लिखे लोग नहीं होते ना, करते हैं, muslim नॉन muslim की भी तमीज़ मत रखिए, सब करते हैं ये, आप समझ रहे? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं, जो तुम खाओ उसे ही खिलाओ। कुछ जगह क्या करते हैं मालूम, मर्द खा लेते और बचा औरतों ने खाना, मतलब पूरा गोश्त ये खा के उठेंगे और बाद में जो बचे हुए चावल औरत खाएंगी, ये कैसा हो सकता है? वो भी नहीं। तो क्या फरमाया, जो तुम खाओ इसे भी खिलाओ। कितना बेसिक फंडामेंटल है, एकदम बेसिक एजेंडा है। या जो खाता, खाना और पहनना, यही तो ज़िंदगी में इंसान करता है, तो जो खाओ उसे खिलाओ। तो बेसिक चीज़ पे आपने कवर कर दिया। सेकंड बेसिक चीज़, इसे भी पहनाओ, यानी अपनी तरह इसे भी, इसके लिए भी कपड़ों का इंतजाम करो। तो जो पहनो इसे भी पहनाओ। अब ये क्वालिटी वाइज हो सकता है, कॉस्ट वाइज हो सकता है, लेकिन मैं, मैं तो उल्टा बोलना चाहिए मुझे आज के समाज में, जो आप पहन रहे हमें भी पहनाइए। इतने महंगे महंगे कपड़े ख़वातीन के, है ना, दो दो चार चार हज़ार के जोड़े तो ऐसे ही आ जाते हैं। अब मर्दों का क्या है, वो सिलाई चार सौ और छः सौ पैंट की और शर्ट की, और कपड़ा छः सात सौ आठ सौ हज़ार का ले लिया उसने, दो हज़ार में तो बेचारा पहन लिया, दो दो साल चला रहा। आपके पास तो कितना टेक्निकलिटी रहती ना, एक शादी में किसी ने देख लिया तो अगली शादी में वो कपड़ा फिर से दिखना नहीं चाहिए। मतलब क्या फ़ायदा कमा के मर्दों को घर के, है ना, कि सेम कपड़ा। और माशाल्लाह औरतों की नज़र भी क्या रहती है, हालांकि कुछ लोग औरतें बोलती हैं हम इतने तेज़ नहीं रहते माँ, हमको कहाँ समझते मामलात, हमको कहाँ समझता हिसाब किताब, मैं कहाँ हाफिज़ कुरान बन सकती, मेरे को कहाँ तकरीर आएंगी। लेकिन होशियारी ऐसी रहती माशाअल्लाह कि एक गोट, गोट के अंदर चार सौ नग, चार सौ नग में से एक टिचा हुआ नग दिखता उनको।
सुभान अल्लाह, मतलब स्कैनिंग का लेवल देखिए आप, इतना गोड में कितने ना गए, एक टुकड़ा वो देख लेते हैं माशाअल्लाह। तो इतनी जब अल्लाह ताला ने ज़हानत दी है तो उसका इस्तेमाल भी सही जगह होना चाहिए ना। तो कहा जो पहनो से पहनो, बेसिक रूल्स कवर हो रहे हैं, देखिए खाना और पहनना, समझे ना। रिहाइश चूंकि जाहिर सी बात है बीवी का अलग थोड़ी रखेंगे, साथ ही रहेंगे, तो वहाँ इतना नहीं है। ये मेन था जिसमें डिफरेंशिएट करते, एक ही छत में रह रहे, तुम अलग खाना मैं अलग खाऊंगा, मेरा क्वालिटी अलग तुम्हारा अलग, बच्चियों का अलग बेटों का अलग, बेटी ऐसे नहीं। हाँ बेटा कसरत कर रहा है, होता है ना, एक्सरसाइजेस कर रहा है, ठीक है, उसको स्पेशल फूड की जरूरत है, वो एक अलग बात है, वो जनरल बातें नहीं है। लेकिन कुछ जगह जनरल खानों में तमीज़ करते हैं, वहाँ कैटेगराइज करते हैं। बहरहाल चलिए आगे बढ़ते हैं। इंतजाम करो और इसको चेहरे पर ना मारो। लोग बहुत उस ज़माने में बेज़रा मारते थे, वो कैसे क्या, आगे एक पॉइंट में पूरा कवर करूंगा इंशाल्लाह, उस ज़माने में क्या क्या होता था उसके कॉन्टेक्स्ट में कहा जा रहा। देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे, आपकी फजर की नमाज की कैफियत में आयशा फरमाती है फजर की नमाज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना हल्का पढ़ते हैं, ऐसा लगता है आपने पढ़ा ही नहीं, मतलब इतना हल्का पढ़ते हैं। तो इसका क्या मतलब, एकदम फट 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 नहीं, इसका मतलब कि आम रात की नमाजें जो आपकी लंबी लंबी की सूरह बकरा के रकात में पढ़ लेते थे, उसके कंपैरिजन में इतनी शॉर्ट पढ़ते कि ऐसा लगता पढ़ा ही नहीं। तो कॉन्टेक्स्ट होता है किसी भी चीज़ का, याद रखिए। तो क्या फरमाए, चेहरे पर ना मारे, तो इसका मतलब अच्छा लाते घुसे कहीं और मार सकते, सिर्फ चेहरे पर नहीं मारना है, ये कॉन्टेक्स्ट है इसका। आप समझ रहे हैं बात को। सबसे पहले इंसान को गुस्सा है तो कहाँ मारता है, फर्स्ट उसमें उसको रोक दिया जा रहा, चेहरे पर ना मारे। देखिए किसी को गुस्सा है तो आप सबसे पहले भागते तो क्या करते, बच्चे को मारना तो देखिए लोग चेहरे पे मार देते, आपस में भी देखिए कर रहे तो या तो बाल पकड़े तो चेहरे पे मार रहा, यही हो रहा ना। और चेहरे पे मारने से इंसान को जो गुस्सा आता है ना, बाकी जगह आप कुछ भी कहिए उसको गुस्सा नहीं आता। किसी ने पीठ में कितने भी जोर से मारे तो खाली वो यूं करता नहीं, कुछ बोलता नहीं, ऐसा नहीं करना होता। लेकिन आप चेहरे पर हाथ लगाएंगे तो आप देखेंगे उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। आप समझ रहे हैं? इसीलिए शरीयत के अंदर याद रखिए थप्पड़ मारना याद रखिए जायज़ नहीं, क्योंकि उससे जो बेइज्जती इंसान फील करता है, चेहरे पे मार लगती, वो दूसरी जगह फील नहीं करता। क्या कहा उसको चेहरे पर ना मारो। इससे कॉन्टेक्स्ट ये है कि इसका मतलब सब जगह मारो, बाकी नहीं। उसको कॉन्टेक्स्ट में जैसा अल्लाह ने फरमाया कि अपने वालिदैन जब बूढ़े हो जाते तो उनको उफ भी ना कहो, तो बोले मैं उफ तो नहीं बोलता, सिर्फ पट्टा हाथ में लेता हूँ, मैं तो उफ नहीं बोलता, सिर्फ गालियाँ देता हूँ उनको। तो आपको सबसे छोटी चीज़ से रोक दिया जा रहा, तो इसके बाद का सारा मामला ऑलरेडी क्लोज हो गया। आप समझ रहे बात? तो लिहाजा मत मारो। अब जो मारने के बारे में बात आ रही है वो क्या नसीहत के लिए कभी टच करने में कोई मसला? टीचर नसीहत के लिए आपको टच करता है नहीं करता है? घर के जिम्मेदार आपको बड़े टच करते नहीं करते? वालिद वगैरह ने कभी ज़िंदगी में आपको हाथ नहीं लगाया पूरी ज़िंदगी? करते हैं ना, कभी पीठ पे करेंगे, कभी ऐसी कोई मजलिस में आप नहीं माने तो बच्चे क्या करते हैं? आप सुन रहा हूँ, क्या किया आपने उसको? करते नहीं क्या नहीं करते? वो हॉल के बाजू खड़ा होगा, फुग्गा ही लेना है उसको, तो माँ को देखो आप सुन चल उसको बस कुछ करे नहीं, हाथ पकड़ के खाली, ये भी तो झ-, झ-, उसको झ-, झ-, आपने क्या करा, धुतकारा ही ना बच्चे को, लेकिन हाथ उठाया उस पर, मारा उसको, वो जलील फील भी नहीं करता, खाली तो अम्मी ऐसा मत करो करके हलते रहता हो, हो रहा है ना। तो शौहर को भी हक, अगर बीवी ना बात को समझे तो क्या कर रहा है वो, समझ में नहीं आता कि आपको, तो टच कर रहा खाली, तो उसको फील होता है यार गलत बात हो नहीं करना चाहिए।
आप समझ किसी इंसान को गलती करा तो क्या करता है आके कोई आदमी मोहब्बत से ही सही, लेकिन एक आके ऐसा कांधे पे यूं करके टैप करता है, क्या ऐसा करते हैं इंसान? होता ही नहीं होता है। बच्चा घर में खाने को आपने बोले बेटी ने खाना बराबर नहीं बनाई तो बात बाप बहुत गुस्से में आ गया तो क्या कर रहा, खाली थोड़ी को अल्लाह गया, इतना नहीं समझा तुमको खाने का, खाली हाथ लगा के टच करता हो, इतना नहीं समझा तुमको तो कितना बुरा लगता है आपको। ये भी नसीहत है, लेकिन इसको भी क्या बोलेंगे अरबी में, मारना ही होता है। आप समझ रहे हैं इसको, इसकी भी नसीहत के लिए हो रहा है, आप ये कर रहे हैं ना ये सब चीज़ें। मारने का हर बात यह था कि तो पट्टा लेके, डंडा लेके, लट लेके आ रहे और मार रहे, ऐसा मीनिंग नहीं रहता उसका। लेकिन लोग क्या करते हैं, चीज़ों को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश करने की कोशिश करती है और नए नए तमाशे खड़े जाते थे। बहरहाल ठीक है, तो औरतों का कोई हक नहीं, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। शरीयत में औरतों का भी बड़ा हक है, जैसे मर्दों का वैसे ही औरतों का है। कहीं डिफरेंशिएट शरीयत ने औरतों के और मर्दों के हुकूक में नहीं किया, लेकिन इसका मीनिंग नहीं कि दोनों एक जैसे हैं। अब चूँकि दोनों एक जैसे नहीं है तो राइट्स अलग अलग है बट इक्वल है। किसी फील्ड में इनको राइट ज़्यादा है, किसी फील्ड में इनको कम है, किसी फील्ड में इनको ज़्यादा है, किसी फील्ड में इनको कम है, बट ओवरऑल जब चले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएंगे। लेकिन आप बोलेंगे नहीं सब जगह एक जैसे होना, तो ऐसा फिजिकली होता है क्या, प्रैक्टिकली होता है क्या? समझो मैं बोल रहा हूँ कि मैं औरतों को ये समझता हूँ कि मर्दों के बराबर है, हू ब हू बराबर है। रात में घर में कोई आ गया, बेगम तुम जाएंगे देखने कौन आया, मैं औरतों और मर्दों को बराबर समझता हूँ तो आज तुम्हारी बारी है, जाओ। होता है कैसा मुझे बताओ, क्या बोलेंगा शौहर, तुम किचन में अच्छे हैं, आगे बढ़ो, मैं देख के आता ये कौन आया। होता है ना ऐसी, क्या नहीं नहीं होता, बराबर रहते हम दोनों एक जैसा कर रहे काम है, ऐसा नहीं होता, प्रैक्टिकली नहीं होता। समझ रहा बात को? तो लिहाजा उसको समझे तो दोनों का हक बराबर है, याद रखें। ठीक है, ये हमारा टॉपिक यहाँ ख़त्म होता है।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए Video में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।